चुनाव आयोग ने देश में लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है। वर्ष 2019 में हुए पिछले लोकसभा चुनाव की तरह इस बार भी देश में सात चरणों में ही लोकसभा चुनाव होंगे। भाजपा के दिग्गज नेताओं के निर्वाचन क्षेत्र की बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र उत्तर प्रदेश के वाराणसी में सबसे अंतिम यानी सातवें चरण में एक जून को वोटिंग होगी। वहीं भाजपा के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के संसदीय क्षेत्र गुजरात के गांधीनगर में तीसरे चरण में सात मई को मतदान होगा। केंद्रीय मंत्री rajnathsingh के संसदीय क्षेत्र उत्तर प्रदेश के लखनऊ में पांचवें चरण में 20 मई को और नितिन Gadkari के संसदीय क्षेत्र महाराष्ट्र के नागपुर में पहले चरण में 19 अप्रैल को मतदान होगा। बता दें कि पहले चरण के तहत 19 अप्रैल को लोकसभा की 102 सीटों पर मतदान होगा, जबकि दूसरे चरण के तहत 26 अप्रैल को नवासी, तीसरे चरण के तहत 7 मई को चौरानवे, चौथे चरण के तहत 13 मई को छियानवे, पांचवें चरण के तहत 20 मई को उनचास, छठे चरण के तहत 25 मई को सत्तावन और सातवें चरण के तहत 1 जून को लोकसभा की सत्तावन सीटों पर मतदान होगा। नतीजों की घोषणा 4 जून को होगी।